आज हमारी चर्चा का विशह है कि चतन महाप्रबु ने कैसी अपना मंतव्य और शिक्षा है तो यह इस क्रम में जो है तीसरा सत्र है रख्वान का आवान करने के बार हम अंग्दा चरन करेंगे और फिर हम जो है विशह पे चर्चा करेंगे लग्दी यह जरा हम जरा घरान यह जराओ मढवा मंठा कुंजी कैडें पुंजी अचा कि आप है गिरवार धारी नयाखोबी जना वर्लापा गिरवार धारी यशो धननना था जन रंजना जना थी राव नचारी प्रिश्मार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार्णार् हरे राम, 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 हरे राम आप्र एकुष्ण एफल्सまでट एकुष्ण को ए technology में एकुष्ण एकुष्ण है में प्र्ष्ण कि न ए आरे राम अरे राम नाम नाम ने चिरे जै बबुपाइजуг्म् थैज यह जैसे अपद्धु यह इसन द का जय जाया अपा जैस अपुक्तama ğ मैं जुज रूज रूरुदी । जाया गुदो देव, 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 गुदो दे जुए पच्रण कान्ता राधा कांता नमस्ते तब तकांचन गाउरंगे राधे विंदावनेश्वरी विष्मानसुतु देवी प्रणमानेश्वरी वांच्छा कल्पतर व्यसा क्रिपास अभेवचा पतिता नाम पाबने व्योग वैष्न वेवोनमोनम्न। जैशी कृष्न चायतन्या प्रभुनित्यनंद्ड़ स्रीया थ्वाःताकलाद्धना श्रीवस्दि गऌुर अत्यृ enrollment क्रिफ्ण हरे कृष्न, हरे कृष्न, हरे कृष् preservismusर्म, नाम, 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 ने एफ्रण, हरे Building, नडन, औ dualू यजी गैन्द्धे व्योग व्योग श तो ये तीसरा सत्र है, जिसमें हम ये चर्चा कर रहे हैं कि इशक्गो सामियों का योगदान जो है, हमारी परंपरा में क्या रहा है, इशक्गो सामी जो है, जैसा हमने पहले चर्चा करी थी और पढ़ा दी, ये हम प्राट्रा में भी बोलते हैं, हमने मंगरी चलने में बोलते हैं, और रूप सामी जो है, वो भग़वान का जो मनोभिश्ठय है, जो भगवान का मनतव है, जो भगवान चैन्म चाहते हैं उन्हें कराना कि यहांपर फूताल के जो है वाकती फूर सापित हो और तझात हैं और निद्धितु में सारे शेक और स्वामियं के धार। रूप गॉस्वामियृ पीज्थिते हैं। त disp6 का हम करते हैं इस पाथ मेंpe परच्चह ये कि बारे में चर्चा करी थे उनके अनुपंग उनके विशह में भी हमने चर्चा करी थे और हमने ये समझा था कि कैसे ये लोग बड़े ही ब्राह्मन परिवार से आये थे और उसके बाद परिस्थितिवश जो है उनको जो है बल पूरवक नवाब की सेवा में लगाया गया नवाब हुसाइन शाह की सेवा में और उनको जो है को साकार मलिक और दवीर थास के नाम से जाना जाने लगा रूप गुसामी और सनातन गुसामी को और उनके जो ब्राता थे छोटे ब्राता शीव लब भी अनुपम मलिक के नाम से जाने लगे इसके बाद इनी तीनों ब्राताओं ने जो है भगवान की शरंडी और भगवान की शरंड लेने के पाद ये इनके प्रकारणित जो है पहले तो रूप और अनुपम जो है नवाब की सेवा से उन्होंने पलाइन किया, वहां से भाग लिए और विंदावन के मार्ग में जाते समय उनको पता था, उनको ग्याद था कि जो है चतन महाप्रभू भी पूरी से विंदावन जा रहे हैं तो उनको प्रयाग राज में दस दिन तक जो है रूप और सामी को जो है शिक्षाएं और अनुपम को शिक्षाएं जो है चतन महाप्रभू भी पूरी तो उन शिक्षाओं के विच्षाए में हमने चर्चा की थी पहले कि क्या शिक्षादी वहां पे चतन महा प्रभुन को बताया है कि आत्मा का सुरूप कैसा होता है आत्मा बड़ी लग्व होती है जीव का सरूप है वो आत्मा है और आत्मा बड़ी लग्व होती है एक बाल के एक अंच का अगरभाग का मतलब उसके टिप का एक दसजारमा हिस इस रकार से बहुत से जीव हैं जिनके पास आत्माई होती हैं और करोड़ों जीव हैं बहुत सारे ब्रह्मांड हैं बहुत सारे लोग हैं और इस परकार चौदा चौरासी लाख यूनिया हैं चौरासी लाख यूनियों में से जो है चार लाख यूनिया मनुश्यों की हैं और मानिष्यों की युणिया जो हैं उसमें कुछ संस्कृती है क्योंकि भगवान ने कुछ गुद्धी दिये हैं.. लेकें बहुत ही कम है जो एक निश्काम बट्धी के सितान्त को समझती है.. जाए तर सकाम धर्म ही जांते हैं.. जैसे भगवान से कुछ मांगा जाए, और पूरा हो जाए. तो बहुत कम है जो निश्काम भक्रिश्प्रहते हैं, उसमें से बहुत ही कम है जो भगवान क्या प्रेम जानते हैं. तो यहां तक हमने पढ़ाता उसके बाद हमने ये भी समझाता तो ये पहला सत्रता दूसरे सत्में हमने चार्चा की दी कोई भागवान जीव होता है जिसे भागवान और प्रिश्ट और गुरु की रपा प्राप्त होती है और भक्ति रदा बीज मिलता है तो वो श्यवन की ॐस्तर्च हमने और प्राक्ज क्र्च करता है और अरुट श्यवन कीडा गारा सेवा स्यिस्सी और वगारा के वी przeci पर इस और अधिमैडर दिया ओटी बढ़ते है बड़ते जो है बहते बढ़ते जnes ग्रमान पता करते हूए अधश्र्ट को करते हुए भर्ड़ ऌन तो यहां तक हमने समझा कि कैसे वक्ति में क्या वैवदान आ सकते हैं जिसमें की मुख्य वैश्णव अपराद और वैश्णव अपराद और अपराधों के कारण ऐसा हो सकता है कि अन्य उप्लताएं निकले आएं जिनकी वज़े से लिए जिसका विकास. तो यहां तक हमने समझा कि ये विकास रुख सकता है और हमें क्या करना चाहिए ? चतन महादमाने में बताया कि जितनी उप्लताएं उनको खाळके फेक देना चाहिए ? और जो है इस प्रकार माली के रूप में जो है उस लता को वहरचा बहुत रखना चाहिए, उसको बचागए रखना चाहिए, उसके चारों रहर एक बाढा बनागे रखना चाहिए, वो बाढ़ा शुत्व बक्तों में संकती है जिससे कि हम जो वैशना वप्राद है बना करें प्रकार का संबंद जीव का जो है भगवान से होता है जब भक्ती लदा जो है तो परिपक्त हो जाती है और उसमें फल लगते हैं और उसमें कुछ रास होता है तो पांच प्रकार का रश होता है और वो पांच प्रकार का रश है श् siinä रश घार रश सखा रस और वाटशल्च रश ethics तो इस पकार से चतन महाप्रगु ने रूप गुसामी को शिक्षा दी और इसको हमें अगर पूंडूप से समझना है तो हमें भक्ति रसम रसिंदू जो है उसका उसका पाठन पाठन करना पड़ेगा उसके वाद हमें समझ में आएगा कि चतन महाप्रगु ने कैसे जो है वो जो भक्ति रूपी सागर की एक बूंज जो दी है वो कैसे भक्ति रसम रसिंदू तो आब इस प्रकार जो शिक्षाएं हमने सुनी जो उन्होंने रूप और अनुपम को दी थी जो चतन महाप्रगु ने इसके बाद जो शिक्षाएं दी वो शिक्षाएं थी सनादन गोसामी थी क्योंकि सनादन गोसामी जो थे वो पीछे चूट गए थे नवाब की सेवा में ही रह गए कि उनका त्याग पत्र स्विकार नहीं हुआ था और उन्होंने बहुत सारे बहाने बनाए नवाब से उन्होंने काम करना बंद कर दिया अवकाश लेकर घर बैठ गए बोले में बिमार हूं और इस प्रकार नवाब उनसे बहुत रुष्ट हो गया जब उसको पता चला कि यह बिलकुल ही असत्ते है क्योंकि सनादन गोसामी नवाब को पता चली तो वह बहुत रुष्ट हो गया और उसने उनको जो है बंदी ग्रह में डाल दिया उनको और यह बात रुप उसामी को पता चली तो रुप उसामी ने जितना भी उन्होंने धन संचित किया था वो एक नौका में ले जाया प्रिस्ति वाजश्टर में हमने इसके बारे में चचचर की थी एक नौका भर के पूरा धन था उस नौका को वहां से ले गए थे वो और उस नौका में उसका पचास पतिशा जितनी भी मुद्राएं थ जो है ब्रामनों और वैशनों को दे दिया उसकी एक चौथाई जो है वो अपने सवजनों को दे दी संबंदियों को और उसकी भी जो बची हुई थी वो अपने लिए रखी किसी भी जरूत पढ़ने पर और इस प्रकार उनके पास 10,000 सवर्द मुद्राएं थी जो नोने र को प्रेवग में ला सकते हैं तो उन्हों ने रूख गुसामी ने सनातन गुसामी के पास एक संदेशा भिजवाया कि वो 10,000 सवर्द मुद्राएं हैं और बंदी गर्या का जो अध्यक्ष है जो कारागार का उसको ये संवर्द मुद्राएं दे दे और इस प्रकार आप जो कि अज़ार संद मुद्राएं हैं और इसको रिश्वत के रूप में इस बंदी ग्रया के अध्यक्ष को उनको दिया कि आप इसको लिजए और सुकार कीजिए उसे जन को और हमको आप जैने की लिश्वत के लालच में और उसको एक उसको एक कहानी भी बताई की कैसे आप न तो आप जो है पुली तरह स्वरक्षेता हैं यह कथा बता दिए वह यह सारी कथा मान गया और 10,000 मुद्राइं लेके उसने जो है सनातन गुर्षवामी को वहां से मुक्त कर दिया और सनातन गुर्षवामी जो है अब चैतन महाप्रभू से मिलने के लिए निकल पड़े झाल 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 अब इस खता में हमें थोड़ा सिद्धान समझना पड़ेगा क्योंकि हम अगर हम खता पढ़ते हैं और सिद्धान नहीं समझते हैं या फिर हम अभ्यास करें या डिवोष्णा सर्विस करें या स्टडी करें तुरू गोसामी ने इसके संबद में कहा है चैतन महाप्रभू ने इसको प्रदिवादित किया है और प्रभूपाजी ने में इसके बारे में दिखा है कि रिलिजन विदाओ फिलोसपी इस संटिमेंटलिजम और फनेतिसिंप्र ने इसके प्रदिवोष्णा बिना संधान की समझते अध्यात्मिक सेवा के और अभ्यास अध्यादिक सेवा अभ्यास भावुक्ता है एवन अध्यात्मिक अभ्यास केवल सिधान्तों का मनंथ अटकल भाजी अभरीकल्पना या नुमानी है i am । कि अगर हम सेवा करते हैं भगवान की और हम सिधान्त नहीं समझते हैं तो यह सेवल भावुत्ता में कर पाएंगे कुछ समय तक करेंगे हम भावुत्त और अगर हम सिंदान्तों कमन करते हैं लेकिन अभ्यास कुछके नहीं करते हैं हम पिटेरहते य। तो क्या होगा ये केवल अक्कल वाजी और परिकल्पना और अनुमान होगी इसमें यथाद नहीं होगा अलीजे हम बहुत पड़े हैं कि कैसे मंदिर का मार्जन करना है लेकिन मंदिर का मार्जन ना करें तो हमें सिर्फ अनुमान होगा, तो दोनों कार्य ऐसे हैं जैसे हमारी भक्ती की दाठी की गाड़ी चल रही है और उसमें दो पाई है, एक है कि फिर समझ और दूसरा है हमारी वॉस्टनल सर्वेज यानि सेवा, तो सेवा और सिदान की तो दोनों साथ चल थी, अगर एक पईया घिसरने लगा तो फिर क्या होगा गाड़ी होई रूटे माली जा हम सेवा कर रहे जा रहे हैं और सिध्धान्त हमें मालूम नहीं है कुछ दिन बाद हमारा दिमाग पूरा रमित हो जाएगा जो कंफ्यूद हो जाएगा और इसी तरीके से हम बहुत मनंग करते लेकिन सेवा हम कुछ करते नहीं है तो हम कुछ दिन में बोरो जाएगा तो इसी परिपेख्ष में समझते हैं कि सनातन गुसामी ने चत्राज लास की उस्ता के उसमें सनातन गुसामी का चरित्र लिखा है कि वह असे भाशा नहीं करते और नहीं वो कभी घूश देते थे किसी को कभी रिश्वत देते थे लेकिन वहां पे ऐसे कारों में करने पड़े तो जो सनातन गुसामी ने पंदी ग्रह से पलायन किया है उसको समझना पड़ेगा कि वह दिवल्प नातिकता में आता है वह लौकिक नातिकता के नियमों के अनुशार नहीं है कि इसको बोलते हैं मंडेन मॉरालिटी मंडेन मॉरालिटी का मतलब है जैसे उद्रिश्टेर महराज ने प्रण लिया कि मैं सत्य बोलूँगा अब भगवान को आये बताने के लिए कि आप बताईए कि अश्वत्थामा मारा गए लेकिन उधिश्टर इस बात को नहीं से वन्यायकों कि स्वैम भगवान कह रहे तो उनको फिर बड़ी मुश्कित से समझ में आया उसके बाद भी उन्होंने बोल दिया कि नहीं जीमे से कि हाती मारा और अश्वत्थामा नहीं मैं लेकिन यहाम देख रहे हैं कि सनातन गोश्वामी को कुछ ऐसा कारे करना पड़ गया उनको रिश्वत देनी पड़ गई और जो जूटी कथा भी बतानी पड़ी और नवाब से भाना भी बनाया कि मैं बिमार हूं इस तरीके से उ सेवा को छोड़ें और भवान की सेवा में इसलिए यह बात सही है तो दिवरूप से यह नैतिक है और सिधान क्या है अता पूंबिडदा शेष्टा वर्ण आश्रम विभागशा सा अनिश्टस्तस्तस्य धर्मस्य संसिध्यर हरी कोश्णम यानि कि जो भी कार हम करते हैं वे उसकी सिधी तभी है जब भवान पसंद हुए तो सत्य और असत्य भाशन का अपने में कोई मोल नहीं है उसका मोल केवल यह है कि वो भवान को पसंद करने के लिए है अक्पा नहीं तो अब हमें इस परपेक्षा समझें कि क्यों हमें सिधान समझना ज़रूरी है और सिधान इसलिए आवश्यक है क्योंकि हम अनुकरण ना करें क्योंकि उनकी सिति दी ऐसी तो यह हम अनुसरण का विश्यक है कि सिधान्द है भगवान को प्रीज करना संसिति रही तो शहना हो कि हम इस बारे में कभी भी रमित ना रहें कंफ्यूज ना रहें और हमें सिधान्द और अभ्यास नहीं पता हो जैनि ट्योरी एंड प्रैक्टिस बहुत क्लियर रहें तो सनात्म को सामी ने पलाइन किया वहां से कारागारा के अध्यक्ष को रिश्वत देके वहां से निकल गए और निकलने के बाद उमुक्य मार्क से नहीं गए जंगल-जंगल से गए ताकि कोई इनको सरकार में थे बड़े उंचे होते पर इंको पैचान लेता पकड़ लिये जाते और वापस नवाब की बंदी ग्राह में डालती जाते तो इसलिए वह जंगल से निकले और वन मार्क से जाते जाते उनको वहाँ पर एक सराइक मालिक में ऐसी कुछ मैंशा होई कि उनकी हत्या कर दें उनके नौकर ने चुपके से आठ सौंड मुद्रायां दवा लिए और इनके पास कोई धन नहीं था लेकिन उस सराइक मालिक के पास एक जोशी था जिसने बता दिया कि इनके पास आठ संड कुछ संदे हो गया कि वह बहुत भाशा कर रहा था मीठे से तो उन्हों ने अपने नौकर से पूछा कि मेरे पास तो कुछ भ्यानी तुम्हारे पास कुछ है तो फिर उसने बताए कि उसके पास साथ सौन मुझरा है अभी भी उसने छूट बोला तो तो से नातन को सामी ने ज है लेकिन आपने साथ मुझे दे दी मैं इसवे प्रसन हूँ मैं आपका जीवन जो है रक्षा करूंगा और आपको जंगल का मार्ग भी दिखाऊंगा जंगल का मार्ग दिखाने के बाद जंगल से निकले सनातन गुसामी ने अपने नौकर से पूछा तुमारे पास जो एक मुद्रा भी है तो उसको लेकर हमारे सेवा से चले जाए तुनकि उसने सनातन गुसामी और सबके जीवन की खत्रे में डाल दिया इसलिए सब्सक्राइब इसलिए सब्सक्राइब बहुत अच्छी सिति में थे और उन्होंने जो है उनके बाज लगभग तीन लाख समय जाए उन्होंने उन सनमदाओं को में से कुछ अंच सनातन गुसामी को देना चाहा उन्होंने उससे स्विकाल नहीं किया उन्होंने का मैंने सन्याज दे लिया है मैंने तो अपनी सारा दन दे दिया अब मैं क्या करें बड़ी मुश्कि जलते रहे चलते चलते बनारस पहुंच गए और वहां पर वारानसी में को पता चला कि जयतन महाप्रभु अभी जो है लॉट रहे मिंदावन से प्राग राज से मिनने के बाद रूगए वह वारानसी में हैं इस समय और जहां पर रुके हुए थे उन जगह वह चंद शेकर तो जैसे ही सनातन गुर्फामी बहार पहुंचे वैसे ही चैतन महापरभु का अभास हो गया उन्होंने चैतन महापरभु से उन्हें चंदशेकर आचारे से खागी बहार देखके आओ कोई भखता आया जब उन्होंने बाहर देखा तो उन्हें कोई भक्त नहीं दिखाई दिया विल्कि एक दर्वेश जैसा वेक्ति में तब मुस्लिम दर्वेश जैसा वेक्ति नज़र आये क्योंकि उसकी दाड़ी बड़ी हुई थी बाल पड़े हुए थे उसने महंगा से शौल पहन उड़ा ह और अंदर लाके जो है चतन महाप्रभु ने उनका अलंगन किया तो इस समय सनातन गोश्वामी ने चतन महाप्रभु से आग्रे कि हुए उनको मुतस्पर्श ना करें तो बहुत पतित हैं और स्वच नहीं है लेकिन चतन महाप्रभु ने कहा कि आपको भगवान के भक्त हैं और आपका अलिंगन करके मैं धन्यों उसके बाद चतन महाप्रभु ने जो है तो इस प्रकार से जो है सनातन गोश्वामी जो है उनकी भेट हुई है चतन महाप्रभु से आपको चतन महाप्रभु बड़े प्रसन थे उनके वैराग्य से जैसे इतने बड़े राजा होके वो भिक्षुप बनने के लिए तयार हो गया है लेकिन फिर भी चतन महाप्रभु कुछ अपनी दृष्टी से कुछ उनके आपकों से वो देखते रहते थे उनको उस शौल को देख अगले दिन गंगा घाट गए और एक विक्षु से जो है उसके फटे वस्त्र लेके अपना शौल देखिया और वो पहन के जब वापस आये तो चतन महाप्रभु अती प्रसंद में और उन्होंनों इसे पूछा कि तुमने ऐसा क्यों किया तुमने बताया आप मुझे लगा कि आपको नहीं अच्छा लग रहा है एक सन्यासी के शरीट पर ऐसे वस्त्र जो है को शोबा नहीं देता है तो महारा जी बड़ी अच्छी बात बोलते थे कि हमारे जो भक्त लोग हैं उनको सभी को धोती-कुर्टा पहना चाहिए क्योंकि हमाई ड्रेस है जैसे सन्यासी की ड्रऽ है वैसे ही धक्तों की स्कौन में भक्तों की भी ड्रस है कि वह क्या पहनना चाहिए जो gently है उनकी एक ड्रस है तो यह मर्णा राज कहते थे कि अगर हम आर्मी में जाएं और हम कहा हैं धोती गुर्टा पहनेंगे तो कोई आर्मी में हमको रहने लेगा इसी तरह अगर हम अध्यात में हैं तो हम अपना कैसे हम हैं कैसे हमने रखा हुआ है अपने आपको कैसे हमने अपने वस्त राभूशन पहने हैं वो सब जो है बड़ा ही मातप बनती है चैतन महाप्रभू ने इस तरह से शिक्षा दी उनको कि किस तरह से सन्यासी का आचरण हना चाहिए और उसके बाद सनातन को सामी ने चैतन महाप्रभू से जो है कुछ प्रश्न पूछे तो उनको का आधार क्या था सनातन को सामी तो आगतम के प्रकान पंडित है चैतन महाप्रभू से मिलने से पहले ही तो किस खोज में क्यों कुछा आच्या चाहते थे तो जो सनातन को सामी और रूप गो सामी के सामने जो दोविदा दी जो चुनाती थी वो हम सब के सामने और वो चुनाती यह है कि हम इस चोटे से चनिक जीवन में क्या हम स्थाई अपनी समस्याओं का स्थाई हल चाहते हैं या अस्थाई हल चाहते हैं क्या हम सच्चे संबंद चाहते हैं या च्छनिक और अस्थाई संबंद चाहते हैं और भागवान का एक नाम है सत्याम के सहस नामों में आता है सत्याम सत्याम मींज परम सत्याम तो देवताओं ने पुजा करी है कि तो देवताओं ने पुझा करी भागवान की दस्वे थ्शाद्या1 तो इसमें भगवान से प्रातना की है कि यह भगवान आप सत्य संकल्प हैं सत्य ही आपको प्रात्प करने का सर्फ शेश सादन है आप अरम सत्य है इन तीनों सत्य वस्थाओं में आप ही सत्य है प्रिथ्वी जल्वाईयों अरकाश इन पांच दिश्रमान तत्व में आप इन्हें सभी उन्यों में 15 मिरूप से विराजमान है आप अर्मार सरूप हैं आप समधर्शन मजरवानी की प्रवर्तक हैं यह भगवान आप तो बस सत्य सरूप ही है हम सब आप पीश्रन जो है सत्य का सरूप है तो जो भी व्यक्टी इस जीवन में सद्द के पोज करने में निकला है अपने उधारन से हमको दिखा रहे हैं कि इस सत्य के बीचे अगर हम भाग रहे हैं तो व्रंदावन में भ्यक्षो बनना भौतिक जीवान में राधारानी के दरवान में भ्यक्षो बनना एक राजा के मंत्री के बनने से ज्यादा शेश्ट पर है क्यों कि हम सच्चे और स्थाई संबंद चाहते हैं हम इस जीवन के परम सत्य को जानना चाहते हैं हम सारे कारणों के कारण को जानना चाहते हैं कि यह जो भी वेक्षि अपने जीवन में सिर्फ चणिक और अस्थाई संबंद और अस्थाई जो भी उसके प्रबंद हैं के उपर उसका विश्वास है वह भगवान को पीछा ना करें लेकिन जो भी वेक्षि चाहता है कि वह कुछ ऐसा उस जीवन में करें कि इस चानिक जीवन से उसको कुछ शाश्वत हल निकल ले आए, ऐसा कुछ पता लगे, जिससे कि ऐसा कुछ स्थाई हल निकले, जो उसके कई आगे आने वाले जीवन में भी काम आएगा, तो उसे भगवान को चेस करना चाहिए, उसे सत्त के पीछे भागना चाहिए. शीमत भागतम का पहला श्लोक, पहला खंड, पहला द्याए. तो सनादन गोसामी महा भागवत थे, और महा भागत होते हुए भी, वो सत्त को अभी भी खोज रहे दे, और ये पहला जो श्लोक है, भागतम का, उसका सिर्प अनुवाद पढ़ते हैं, ये अनुवाद भी काभी लंगा है. ये प्रभू, ये वसुवदेव के गुत्र शीक्रिष्न, ये सरप अभी भागवान, मैं आपको साधा नमस्कार करता हूँ, मैं भागवान शीक्रिष्न का ध्यान करता हूँ, क्यूंकि वे परम सत्त्ते हैं, और संपूर्ण ब्रह्मान की पत्ती पालंत अता संगार के कारणों के आधी कारण, वे प्रतक्ष्टिती से सारे जगह से अवगत रहते हैं, और वे परम सतंत्त रहें, क्यूंकि उन से परे कोई अन्य कारण नहीं है. इश्वराह परमाकृष्णा सचितानंद विग्रहा अनाधिर आधिर गोगंदा सर्वकारण कारण। रम समिता का पहला जगह से अन्य के कारण बड़े-बड़े मुनीतता देवता उसी तरह मुन में पढ़जा पढ़े रहते हैं, जिस प्रकार अगनी में जल या जल में सल देखकर कोई मा के द्वारा मोग्रस हो जाते हैं, जैनी इलूजन, कैलों ने इसको जानते हैं मिराज, तो बड़े-बड़े मुनी मुईत हो जाते हैं भवावान की माया से, उन्ही के कारण ये सारे बहुतिक ब्रह्मान जो पकटती के तीन गोड़ों की प्रतियार का कारण अस्थाई रूप से प्रकट होते हैं, अवास्तिविक होते हुए भी वास्तिविक लगते हैं, अतहा मैं श्री कृष्ण का ध्यान करता हूँ, जो बौदिक जगत के मौरूपों से सर्वतामुक्त, अपने देविधाम ने रंतरवास करने वाले हैं, मौन का इसलिए ध्यान करता हूँ, क्योंकि वे परम सत्ते हैं, तो ये सत्त की खोज भागतम के पहले ही श्लोक से आरम होती है, और यही देवता प्रात्ना करते हैं, जब भगवान जो है माता के घर में हैं, तो ये देवता प्रात्ना करते हैं, और इसी सत्त की खोज में ये शटकोर सामी से, कियूंकि यह सत्य की खोज में थे तनातर मत फोत बहुत उना जाता हूं, माना भाभववत भी जानता और माना जाता हूं लेकिन मेरा प्रेश्न है कि मैं कौन हूं, ये तो मुझे आज तक बताने हैं तो चतन महाप्रभू कहते हैं कि आप बड़े मुद्ध अवस्ता में हैं आपको सारा ज्यान है लेकिन ये प्रश्न आप सभी के लाप के लिए पूश रहें फिर भी मैं आपको बताता हूँ और ये जो बात प्रोपाजी लिखते हैं चतन महाप्रभू ने बोली है ये श्रीमत भागवत गीता में भगवान नहीं बताई थी भगवान का महतब बताने का लेकिन नहीं बताई थी उन्होंने बताया था कि आत्मा और परमात्मा हैं और दोनों का संबंद है लेकिन अगनी ज्वालच आए सभाविक रिष्ण तिन प्रकाच शक्ति अगया कृश्ण का सनातन सेवक होना ही जीव की वैधानिक स्थिती है क्योंकि जीव क्रिष्ण की तठस्ता शक्ती है वे भगवान से एक ही समय में उसी प्रह अभिन और भिन जिस तरह सूरे प्रकाश या अगनी का एक करण कृष्ण की शक्ति तीन प्रकार तो कृष्ण की शक्तियां तीन प्रकार की हैं और ये काफी जो भी भक्तजन इसका ध्यान खर्सु कहें जानते होंगे कि तीन प्रकार की भगवान की शक्ति होती है, एक तो भगवान की अपनी शक्ति, हिलाद्मी शक्ति जो है, फिर भगवान की जो भौतिक शक्ति है, जो माया है, जिसमें जो पंच सत्मों से बनी हैं, और जिसमें प्रकरती के तीन गोण हैं, और फिर जीव, जो कि भगवान की ततस्ता शक्ती, ततस्ता मीन जो तर ताता है तो जब जीव ये सोचता है कि मैं बहुत一次 शक्ति का बहुतिक शक्ति को राकरशिक्त हो जाता है तो वो क्या होता है उस समय वो ब्रहमित हो जाता है यह कंडिशन हो जाता है और जिस समय भगवान की उन्मक हो जाता है वो बहुतिक शक्ति भी उसके काबू में आ जाती है और उसके बार उसकी अपनी भी जो चेतना है वो भी बढ़ जाती है, उठ जाती है तो ये निचोड है हमाई जीवन का, कि हमारा जो सरूप है वो क्रिश्न का नित्यदास होना है और जब हम क्रिश्ण की और उम्मुक होंगे तो हमारी समस्याओं का हल हुग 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 है तो इसको हम लोग सब सुनते हैं और यहां पर जो है यह पूरा जो रचित है श्रेश्ण लोग बपलस्वामी के द्वारा यहां पर हमने इसको दे रखी हैं। राधे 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 जाया जाया माधा वदाईते राधे जाया जाया माधा वदाईते राधे मन्दाल माईते दामो दर रती वरधन वेशे हरी निश्कुत व्रिन्दा विपिनेशे दामो धर रती वरधन वेशे हरी निश्कुत व्रिन्दा विपिनेशे राधे जाया जाया माधा वदाईते बोखुल करूनी मन्दाल माईते बोकुलत अरुणे मन्दल मारे ते व्रिशभानू धधी नवसशिले के ललिता सक्की गुन्ना रमिता विशाके व्रिशभानू धधी नवसशिले के ललिता सक्की गुन्ना रमिता विशाके जया जया राधे जया जया माधवादाई ते बोकुलत अरुणे मन्दल मारे ते करुनाम कुरुमाई करुना भरी ते सनकसनातना वरनिचरी ते सनकसनातना वरनिचरी ते करुनाम कुरुमाई करुना भरी ते करुनाम कुरुमाई करुना भरी ते सनकसनातना वरनिचरी ते राधे जया जया राधे जया जया माधवादाई ते राधे जया जया माधवादाई ते गोकुला तरुनी मंदल माई ते गोकुला तरुनी मंदल माई ते राधे जया जया राधे जया जया राधे जया जया माधवादाई ते गोकुलतारूने मंदालमहिते कि में एक डिशना नियुक्त सब्सकराइबर तो किसी का कोई प्रहश्ण या कमेंट है तो आप प्रभु जी से पुछाएब कि स्प्रकार कि इस प्रकार कि अब्ने देखा कि कैसे चतनमाभू में शिक्षा दी कि जीब का सरूप क्या है और हम आगे आने वरे सफ्र में चयतन महापबू की और भी शिक्षाएं जोनों ने रूप सनातन गोश्वामी को दी इसके विश्य में चर्चा करेंगे और मेरा अनुरोध है कि सभी लोग अपने जो भी पीका टिपणी और जो भी सजाओ रशनादी हैं उनको सामने रखें रकट परें कि अरिक्रिक्ष्णा कि भाविक प्रभू कि यस प्रभू जी तो मैंने लगाया है जो भी प्रश्ट अभी है टीका टिप्णी है कर सकते हैं यह कि प्रश्ट न है या कोई कमेंट है तो आप कर सकते हैं हम दो मिनिट इन मिनिट वेट करते हैं हरे कृष्णा प्रभूजी धन्वाच्पृडपृष्टु प्रभादरम् पूछना यह वह ऐसा वे देव की नंदन प्रभुजी की तुछ अधिया है यह रूप को स्वामी की मनोभाव है रादा रानी के पती और इसे हमने थोड़ी सी चर्चा करी थे संशित में के जो रूप को स्वामी है वो द्यांतमिक रूप मत्री का है रादा रानी की दिला में में इसेवा करती है और यहां पे हम लूँ के लिए रूप को सिर्चा करते है राधा रानी के दर्शन होते हैं ऑčने मने ऑब बड़ा वन्हीं किया है कैसे राधारानी, कैसे वेश्पुशा रखती हैं, कैसे कृष्ण को आकरश्र करती हैं, और कैसे उनकी जो सहीरिया हैं, जो पाखाल, अलिता अजी, इनके सम्हें पृटा करती हैं. तो रूट गुसामी ने जो है, बहुत से ग्रंथ लिखे हैं, और कुछ नाटक लिखे हैं, और जो नाटक हैं, इन नाटकों को जो है, चैतन महापगूर, जितने हमारे, चैतन महापगूर के संपक्ष, जो उस समय बड़े-बड़े भक्त थे हमारे, जैसे की हजिए काकूर, और रामानंद राय, नित्या नंत्रव, तो जब ये नाटक जब इनकी रचना हो रही थी, जिसमें राधा रुकिष्ण की लिडाएं हैं, और भगवायन की द्वार का लिडाएं हैं, विधग और ललत माधव नाम के जो नाटक हैं, जो रूट गोसामी ने लिखे हैं, इन में जो नाटक में जो भी दिलाएं हैं, उन सब प्रकार से रिव्यू है, इन सारे भक्तों ने किया, उन से सुना ही ये क्या आप लिख रहे हैं, उसके बाए जब इनको अच्छे से रिव्यू किया गया, तो ये जो है हमारे जो गोडिया वाष्ण पहरंपरा है, उसमें इन उनने संकलन किया है, या जो भी उनने लिखा है, उनने ग्रंथ लिखे हैं, तो दो जो ग्रंथ हैं, जो सभी भक्तों को बले जाते हैं, जो रूप पोसामी ने लिखे हैं, वो तो है उदेशामृत और भक्ती रिसम पर संधू, इसके लावा उजवल नीनमनी नाप की एक औ जो भी ये लिलाओं का वन्नन किया है, जो कि उसी के लिए संभाव है, जो राधा क्रिश्न की लिला में प्रवेश्च कर गया हो, तो राधा क्रिश्न की लिला में जिसने प्रवेश्च नहीं किया हो, वो संभव नहीं कि उससरे से वन्नन करता है, और ऐसे बहुत से प्रकर इस पात बहुत बूरा मान गए उन्होंने का यह तो बड़ा अप्राद है कि आपने इस तरह का वर्णन कि लेकिन कुछ समय बाद सनाकर राधारानी के ऐसे दर्शन हुए और फिर इनको समझ ने आए कि बास तो हमारे जो परमपराओं में इस पात की बहुत चर्चा यह देख जो व्यक्ति कनिष्ट है उनको अपना शवन कीवतान और अर्चविग्रे की सेवा में ध्यान देना चाहिए लेकिन अगर इनको इसका कुछ-कुछ अस्वादन लेना है तो हमें कृष्ण बुख में इस सब्सक्ता है कि बहुत पाजी ने लिखा है कि मैंने अपने अधिन टीम को उप्समें से हमें कुछ इसका वल सकता है और इसके बार कुछ आस्वादन हमको अधिर समय संदूर और अधेशा में तुख्या मृत्तू कहरने हम लोगने के लिए नेक्टार के इंस्ट्रक्शन है लेक्तिर समय सकते हैं कि किस प्रकार से रस होते हैं तक्या प्रवाई प्रवाई जिए प्रवाई प्रवाई जारे प्रवाई आरे चिसी और कुछना या कमेंट है एए एए कि आप कुछ ठीका करेंगे तो प्रणवाद प्रणाम क्या करना है इतना सुन्दर आपने वरणन किया और हमारे इन गोश्वामियों के बारे में भला क्या कहा जा सकता है इनका वहराग्य चरमतम सीमा पर था एक प्रशन उठता है कि श्रीला सनातन गोश्वामी, रूप गोश्वामी और जितने अन्यश्वड गोश्वामी गण हैं इन सबने वहराग गिलिया और बहुत बड़े-बड़े पदों पर थे, इतनी संपत्ति थी सबका इन्होंने परित्याग कर दिया तो ऐसा लगता है कि उस समय तो इनको साक्षाद भगवान का दर्शन हुआ था और भगवान का साक्षाद दर्शन किसी को हो जाए तो उसको संसार छोडने में शायद उतनी कठना ही नहीं होगी तो आज के परिवेश्च में कैसे किया जाना चाहिए हमें तो साक्षाद भगवान का दर्शन हो नहीं रहा है ठीक है हम भागवत के माध्यम से अर्चा विग्रा के माध्यम से भगवान का दर्शन कर रहे हैं लेकिन क्या वो अनुभाव हमको कभी हो पाएगा कि हम साक्षाद भगवान का दर्शन ही कर रहे हैं और हमको भी उसी तरह वेराग ले लेना चाहिए जिस तरह हमारे इन शट गोश्वामी आचारियों ने लिया, याशिला प्रभुपाद जी ने लिया, हमारे गुर्देव ने लिया, तो यह भावना हमारे मन में कब आएगी और कैसे आएगी, और किस तरह इसको समझा जाएं? प्रभुजी मैंने थोड़ा बहुत ननन्न किया था इसके उपर, मेरा थोड़ा सा कुछ विचार है, आप बताईए ये सही है कि मुझे ऐसा लगा कि ये जो शट गोश्वामी हैं क्योंकि ये मंजीरियों का सरूप है, इनके लिए संभव है ये कार करना, और ये कार इन्हो जैसे वैशनव सितान्त उन्होंने रखे, कई मंदिनों का निर्मान किया, उन्होंने एक परंपरा दी, जिसकी वज़े से जो लोग इस पौतिक संसार में फसे हुए हैं, जैसे क्रेस्ट हैं, और जो भी निकान नहीं सकते, जो सन्यास नहीं ले सकते, तो उनको लाब हो, तो हम उनके अनुसरान कर सकते हैं, उनकी शिक्षाओं का अनुकरान तो नहीं कर सकते, क्योंकि अनुकरान करना तो लगवा का संभव है, क्योंकि रगुनादास को सामी के विशे में मैं पढ़ा था, किवल एक गलेसिया मठा लेके, करीब 40 साल तक वो काफी स्वस्त रहे, तो भी आधी गलेसिया, चोटा गलास का अधा, वो मठा लेते थे नाम के रिए कव्वान का सामी, हम लोग 40 साल कैसे रह सकते हैं, कुछ स्वस्त ही नहीं थे बल्कि उसके बाद गरंत भी लिखते थे, और मंदिरों का भी निर्मार करते थे, उतनी ही तुराक्स है, तो यह हम लोग के वाल उनका अनुसरन कर सकते हैं, तो हम लोग के मन में निस्ठा आए कैसे कि ऐसा करना चाहिए, उनका अनुसरन तो कर रहे हैं, देख रहे हैं कि उन्हों जो किया वो किया और हमको भी करना चाहिए, लेकिन अभी भी कही बार ऐसा होता है, हम लोग के जीवन में क कई बार कभी कोई मंदिर से सेवा मिलती है तो हम लोग सोचते हैं कि चलो इसको कोई दूसरा ही कर लेगा हमें क्या करना है हम तो और कुछ कर लेंगे या कुछ और दूसरे कामों में लगे हुए हैं कोई नो कोई बहाना जो है जीवन का आही जाता है तो हम लोग अभी शायद यह हो सकता है कि committed है नहीं वास्तों में हमारा वो संकल्प जो होना चाहिए जो उन शट गोश्वामियों ने सिखाया या जो उनके मन में उत्पन हुआ वो हमारे पास है नहीं और शाहिद जिस दिन वो संकल्प आ जाए तो सारे रास्ते सीधे हो जाएंगे तो संकल्प करने के आशकता है ऐसा मज़े लगता है तो वो संकल्प कब आएगा कैसे आएगा मालूम नहीं चलता है और यह तो बात सही है कि हमारे गोश्वामी गण जो है उनका मतलब सोच भी नहीं सकते हैं कि उनको कोई करभी सेगा इसलिए कि जैसा भी आपने रवनाद गोश्वामी महराज की बात बताई तो उनका वैराग तो कितने कुछ कोटी का था और कहा ही नहीं जा सकते हैं विराजकुमार थे और लेकिन जब वैराग के लिए हैं तो जगर नाजी में कैसे रहे हैं वो आप सब जान और उस भजन में भी वो एक हजार बार रोज भगवान को दंडवत करते थे और दो हजार बार वैश्णों को दंडवत करते थे और ये क्रिया उनके जीवन के अंतिम समय तक चलती रही है यहां तक कि जब वो असक्त हो गये हैं उठ नहीं सकते थी ठीक से एक बार दंडवत करने के बाद फिर उनको उठने में बहुत समय लगता था तो कई बार ब्रजवासी उनसे कहते थे कि महाराज अब आप बहुत बूड़े हो चुके हैं आपके शरीर में अब इतनी शक्ति नहीं है कि आप अपने उस प्रतिग्या को पूरी कर सकें तो भगवान जानते हैं आ मेरे इस ब्रत को तोड़ने की बात मत करिए यदि आपको मेरे पर दया आती है तो मुझे साहरा दे के उठा दीजिए जिससे कि मैं खड़ा हो करके फिर दंडवत कर सेको हो यह निश्ठा यह विश्वास यह द्रनता और हम लोगों के अंदर तो कहीं दिखाई नहीं देती ह है और बात बड़ी-बड़ी करने लगते हैं और यह भी प्रश्न पूछते रहते हैं कि कैसे होगा कैसे होगा अरे उसका उत्तर भी तो इसी में है कि मैंना माराज भी उधारन है कि अपनी जैसे वास्था में वो सेवा करते रहते थे और प्रॉस्वास होते थे सहरा लेकर चलते थे लेकिन सेवा में कभी कमी नहीं करते थे और हमने देखा है कि हमने भी अन्भो किया एक बार और हमारे वैशनो लोग, हमारे गुरु भाई लोग कई बार बताते भी हैं कि महराज अबुदाबी वगैरा में रात के समय पहुचे हुए हैं, उसी समय वो बैठ करके भागवत क्लास चालू कर देते हैं और मंगल आरती त हैं, एयरपोर्ट से उनको पिक करके यहां पर राधा जीवन प्रभु के घर पर ले आये थे हम, और ले आने के बाद वो बैठे हैं और बैठने के बाद उनको जलपान करना, ये करना, वो करना, दुनिया बर की चीज़ें, कुछ ने, अभी कमरे में आये हैं और बैठे हैं और निश्चित रूप से हम सबको उसका अनुसरन करना चाहिए, पालन करना चाहिए, लेकिन कितनी द्रणता से हम उसका पालन कर रहे हैं, कहते हैं कि हम कर रहे हैं, लेकिन सायद कर नहीं रहे हैं, यदि कर रहे होते हैं तो ये प्रश्न जो हम पूछ रहे हैं, पूछते ही उत्तर तो है सामने ही रखा हुए आचारियों ने करके दिखाया है तो करो भाई आप भी करो सीखो अब करते तो हो नहीं पूछते रहते हो कि कोई घोंट करके एकदम से मुह में डाल दे और बस सब ठीक ठाक हो जाए तो ऐसी कोई घोटी घोटाई जो है जड़ी बुटी नह पूछने क्या हो शकता नहीं हम लोग पूछने के दौर से गुजर चुके हैं उपर उठ चुके हैं इस समय करने वाला दौर है इसको कैसे किया जाए इंप्लिकेट कैसे किया जाए वो करना है और इंप्लिकेट करने वाला ये भी प्रशन पूछना ठीक नहीं है कि कैसे किय जाए, वो हम जानते हैं, करो, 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 स्वयम को करना है, यह हमको करने की, इस इस्तिति में है हम लोग, प्रशन पूछने की इस्तिति में नहीं है, करने की इस्तिति में है, तो मैं क्या बता हूँ प्रूजी, आपने इतना अच्छा गणन किया और इन आचारियों के बारे म इनकी जीवनी को पढ़कर के रोमान्च हो जाता है कि कैसे इनोंने भगवान की द्रण भक्ति की तभी तो ये पुझ नहीं है संसार में इनकी फूजा रोज होती है क्यों होती है ये इनोंने अपने इस त्याग को हम लोगों के सन्मुख नहीं प्रकट किया होता तो आज जो 24 इस घंटे पूरे विश्व में इनकी आरती होती है कैसे होती इसलिए वो रही है इनोंने त्याग किया और हम लोग जो है त्याग तो करते नहीं है पर चाहते हैं कि हमारी भी आरती होती रहे तो ये हमारी मुर्खता है बहुत-बहुत धन्यवाद प्रभुजी आपने संद ये चर्चा शुरू की है और इसमें हम लोगों को बहुत-बहुत प्रेयर ना मिल रही है रोज दन्डवत प्रणाम अरे कृष्णा अरे कृष्णा थैंकि प्रभू आपने अच्छा उब्रेश दिया है हमको लगता है कि भगवान से हमें डंडे मारने मार की मार की सर्वत कर्ष्ट होता है तब ही प्रभु जी बार-बार हम लोग जो सचते हैं कहते रहते हैं तो उसका प्रश्ण पूछने बैठ जाते हैं इसका मतलब है कि हम केवल प्रश्ण पूछने की जिग्यासा रखते हैं लेकिन उसका अनुसरन करने कि उसका पालन करने की चेश्टा नहीं करते हैं तो प्रश्ण पूछने तो कोई फायदा ही नहीं है आप पहले चेश्टा कर लो फिर उसमें यदि आपको सफलता ना मिले, तब प्रश्न करो. कि मैंने इतना प्रयास किया, बहुत मेहनत किया, प्रभु जी, अब आप ये बताईए कि हमको सफलता नहीं मिल रही है, क्या करें? तब जड़ा उस पर कुछ समझा बोजा जाए, कुछ बिचार किया जाए, लेकिन हम तो करते हैं ने, बस पूछते रहते हैं. एक विचार है, प्रभु जी, एक विचार मेरे को भी आप बता रहे थे, मुझे आया आपकी प्रेड़ना से, कि जो और अन्य परामपरा होती, इसमें बहुत गुप्त और गुई होती हैं, कि कैसे उन्होंने लिखा, कैसे गरंत बनाये, कैसे उनको दर्शन होए भागवान कि लेकिन हमारी परमपरा में सब कुछ पताया गया है, हमें मालूम है कि गोश्शामी 22 घंटा जो है, जागरेत रहते थे, जागरेत रहते धान नहीं लेते, हमें मालूम है पर कुर्स होते थे, Beeth Byadhanat adhan, माराज भी ऐसे ही परिष्टरम करते थे, अपनी गरुप्त का, तो ये बात वह सिर्फ भ्रतिकता को समझता है उसको भी समझ में आजाएगा कि परिश्रम का वहां हो निश्रेट कार क्र रहा थे निश्र चुर्ण कि इस परिश्रम को सम्झ ते कर दे हैं तो यह बात है बंखरेट कर दीगई है वह क्या सिंश्रम कैसे कर देद हम अथा प्रभुजी हम लोग देखिये, हम सभी लोग जितने लोग इस परंपरा से जुड़े हुए हैं, या नहीं भी जुड़े हुए हैं, सभी ज्यादा तर हम सब इस परिवेश में हैं कि हम अपना भावतिक कारे भी कर रहे हैं, हमारा अपना जो रोज मर्रा की जिंदगी चलाने के लिए जो जीवी का चलाने के लिए जो भी ब्योसाय हमारे सामने हैं उसको भी कर रहे हैं और साथ में भगवान की भगती भी करने का प्रयास कर रहे हैं हम देखते हैं कि जब हम अपने जीवन में खुद देख चुके हैं कि जब हम बहुत 100% अपने ब्योसाय में अपने कार पढ़ना पढ़ाना इसी को किया करते हैं तो बहुत सफलता हैं मिलती रही बहुत कुछ आगे बढ़ते रहे लेकिन जब से गुरु माराज के दर्शन वे थोड़ा बहुत ग्यान प्राप्त हुआ कि यह सब तो चीजें यहीं रहने वाली हैं अब जड़ा भाग और मुड़ो तो जब से फिर ध्यान जो है दोनों तरफ बटने लगा तो निश्चित रूप से अब जो कारी हम उस समय कर लिया करते थे हम नहीं कर पा रहे हैं तो जो सफलता उन दिनों मिलती थी और नहीं मिल रही है लेकिन उन दिनों अगर थोड़ी सी असफलता मिल जाती थी तो जीवन में हो चाहे अध्यात्मिक जीवन में हो परिश्रम तो करना पड़ेगा और उसके लिए यदि हम आधे मन से काम करेंगे तो आधी सफलता मिलेगी और पूरे मन से करेंगे तो पूरी सफलता मिलेगी ये तो निश्चित है तो अब दो नाव पे पैर रखेंगे तो ड तो इसलिए हम भी प्रयाज कर रहे हैं कि एक नाव को छोड़े जल्दी जल्दी और बस दूसरी नाव को पकड़ ले जिससे कि बगवान कुछ कल्यान करें नहीं तो बड़ा मुश्किल लग रहा है प्रभुजी बहुत ही मुश्किल लग रहा है वेल्कम टुशी रादा निलमादधाम बस जल्दी आएंगे प्रभु हम बहुत ज्यादा दिनों तक इसको बशेटने वाले नहीं है बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया अच्छी न्यूज है आजी लेकि मैं आजी सुबह में देवकिनननपु सीसी बारे में चार्चा कर दा आप लोग को पता नहीं क्या है लेकिन एक तो पुछ हमको पोराना के लिए लिंबू पानी करना पड़ेगा भाग जाए करके लिंबू लगाना पड़ेगा अब जल्दी आप लोग आजाए हम दोनों वही चैचा करें तो पसाभी लोग लेकिन आप लोग जो अभी रहा है इसलिए दिवके बूल रहा था कि सभी भक्तों का प्रयास करेंगे कि महाराज के सेवा में जूड़ जा तो महाराज के कारियों तो आगे लिके जाने हम बहुत सरा कुछ नहीं है हाँ इसलिए समय तो जैसा आपने भी कह दिया कि समय तो जा रहा है और वो जाएगा वो आने वाला भी नहीं है और निश्चित रूप से हम लोगों को इस बारे में बिलकुष सचेत हो जाने की आवशकता है अभी मेरा रिटायर्मेंट तो छे-साथ साल बचता है लेकिन नहीं हम उतना नहीं ले जा पाएंगे मुझे सफोकेशन होने लगा है वास्तों में त आप बहुत प्रस्टना कर रहे हैं लेकिन आप आप भी त्यारी में रहे ना आप बोलना हमाद कि मेरे 15 साल बागी है प्रभु आपके लिए आपको अठीक कर रहे हैं अठीक लगनों करें तो भी अच्छी बात है लेकिन समय निकालना है राजकोट के लिए आपको आपको का जैसा देशां को की जैसी क्रफाव ऐसा करें हम सुबह वही चैचा करें तो मैं बता रहा था है याश्वाद अधेव किना प्रभु को की हम 2020 में जूम की ऑनलाइन सालों के और भी बाकी छोड़ दीजे लेकिन में सबसे बड़ी बात उबर क्याई इस एक साल में क आपने कामकाज में एक्सपर्टों के भी अध्यात्मीक से जुड़े होए है और उसमें चित्र प्रस्तूत कर रहे हैं बहुत सारे महाराज के प्रूब है तो उनको और शेत्र खुला होना चाहिए और उनने उस चित्र में प्रवेश भी करना चाहिए जोनों बादू से अम अब हम यह लेक्टर की पूर्णा हुति के तरफ आगे बढ़ते हैं तो मैं इसको नंदी प्रामुख श्रीवष्णा उसे आप रभुजी की तरफ से प्रसन रोदिन प्रभुजी का कुप-कुप्त निवात करना चाहता हूं जिन्होंने इतना सुंदर लेक्टर दिया प्र आगे लिए सबको, हरे कृष्णा आगे लिए, हरे कृष्णा